हेलो एवरीवन वेलकम बैक टू माई चैनल डीप डिलिस्यस रासिपी आज की वीडियो में हम बिल्कुल न्यू रासिपी लेकर आए हैं यह रासिपी केले से बना हुआ है यदि इन सर्थियों के मौसम में आप केला नहीं घाना चाहते हैं तो आप इस रासिपी को ट्राइ कर करेंगे वन बॉल क्रीम मिल्क अड़ करेंगे अब इसे विस्क से या किसी भी स्पूर से मिक्स करेंगे अब इसमें वन बॉल मिल्क अड़ करेंगे अब इसमें हाफ कब सुगर एट करेंगे अब इस तदह से आप किसी भी से इसे मिक्स कर सकते हैं यदि आप चाहें तो बलोन से या किसी भी इसपून से भी आफ इसे मिक्स कर सकते हैं अब लगबक तयार हो चुका है अब हम इसके प्लेवर को power करके देगे अब दो केले इस तरह से रफली कट कर देगे और इसका पीज आभ देख सकते हैं कितना arch तरह से हमें रफली कट कर लेना है कर दो को एक बादान प्रटान में न एक बैल के जाने तो मैं मेरा मेल्क और तो हम ढकाशी है द्यार जो अब अब इसमें 7-8 दाने काजू के और एड करेंगे और 7-8 दाने बादान भी और इन अदो इन्हे बिल्कुल हलका फ्राइद करना है अब यह रोज को छुका है अब हम उसे फॉल मैं सब्सकत कुछ दाने किसमें तो करेंगे और इसलेकर करेंगे और 3 दान इसाः करेंगे तो दस मिनट हो चुके और यह बैटर बिल्कुल अच्छे से सेट हो चुका है आप इसे देख सकते हैं अब इसे एक बार मिला लेंगे अब हम इसमें ड्राइफ रूट एड़ करेंगे यह रोस्टेट ड्राइफ रूट है जिसको अपनी हमने रोस्ट किया था और उसे ही हमने चौप किया है अब इसका बिल्कुल अच्छा सा थिक बैटर तयार है आप इसे देख सकते हैं जिस पैन में ड्राइफ रूट रोस्ट के थे उसी पैन को लेंगे और इसमें घी जो है से फैला लेंगे और इसमें सभी केले के टुकड़े को इस तरह से एड़ करेंगे इस तरह से केले के पिसेस का एक लेयर तयार करेंगे इसके ऊपर हमने जो बैटर अभी तयार किया है वो कल्ची के हद से इस तरह से इस पर एड़ करते चाहेंगे और इसके ऊपर भी हम केले के पिसेस को एड़ करेंगे यह लेयर हमारा बहुत मोटा नहीं होना चाहिए और नह अब इसके उपर रोस्ट किया हुआ ड्राइफ्रूट एड़ करेंगे इस तरह से हम सभी ड्राइफ्रूट को बिल्कुल अच्छे से इस पे गार्निस कर लेंगे इस तरह से यह दिखने में भी बहुत यमी लगेगा और इसका टेस्ट भी बहुत ही यमी होता है अब यह हमारा दिखने में बिल्कुल डिलीशियस तयार है और अभी इसे हमें 12 से 15 मिनट के लिए कवर करके कुप करना होगा तो अब हम इसे कवर करते हैं मेडियम लो फ्लेम पर हम इसे कुप करेंगे तो अब यह हमारा बिल्कुल तयार है और यह दिखने में बहुत ही डिलीसियस लग रहा है और अब हम इसे चेक करते हैं यह हमारा कुक हुआ है या नहीं तो इस तरह से आप किसी भी स्पून से इसे चेक कर सकते हैं और देखें यह इस पर लगा नहीं है और यह बहुत ही अच अब हम इसे कट करेंगे और आपको इसे कट करके हम दिखाते हैं तो यह हमारी बिल्कुल डिलीशिपी बनकर तयार है आप भी इसे इस तरह से ट्राइ कर सकते हैं इसे बनाने में बहुत ही कम समय लगेंगे 15-20 मिनट आप इसे बहुत आसानी से तयार कर सकते हैं बहुत ही हेल्दी नास्ता है यह यदि आपको यह रेसिपी अच्छी लगे प्लीज वीडियो को लाइक करें सेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं नाक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए टक्याएं बाग बाई